हेलो फैंस मेरा रवी कांत है और कंपिटेटिव वर्ल नौलेज में आपका स्वागत है तो आज हम देखेंगे पाइप सेंट सिस्टर्न का फर्स्ट पार्ट और देखेंगे कि कैसे हम कोशन को समार्ट वे के साथ स्वाल कर सकते हैं अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सबस्क्राइब करें और जो नीचे बैल आइकन का बटन है उसे कलिक करें जो भी न्यू लेटेस्ट अपडेट्स होंगी वो आप तक पहुंचते रहेंगे स्टाट करते हैं हमारा फर्स्ट पार्ट पाइपसंड सिस्टर्न का सो इसमें जो हमारा फर्स्ट कोशन है वो क्या है कि टू पाइपस ए और बी कैन फिल टैंक इन एटीन और फिल करने में ठीक है open करते हैं तो कितना time लेंगे वो दुनो feel कर ने में, ठीक है? so क्या है कि एक tank है, ठीक है tap A है, inlet pipe छो इसको थारा गंते में feel कर रही है एक tank को और एक B tap है, ठीक है, जो इसको छे गंते में feel कर रही है अगर हम दोनों taps को ठीक है इकठे यहां पर on कर देते हैं ठीक है खोल देते हैं दोनों taps को तो कितना time ले गई इस tank को feel करने में clear है तो इसको हम किस way के साथ करेंगे question को solve same way के साथ करेंगे जैसा कि हमने time and work के concept question में किये थे clear है so यहां पर जो a है वो ठारा गंटे में feel कर रहे है और जो b है यह इसको 6 गंटे में feel कर रहे है clear है so हम a and b ठीक है 18 and 6 का calcium लेंगे सो कितना आ जाएगा 18 आ जाएगा ठीक है so यहां पर जो 18 आया है यह क्या है total capacity किसकी tank की हम इसको assume करके चलते हैं कि जो total tank है यह total tank यह कितने लीटर का है total 18 लीटर का है ठीक है 18 लीटर का total tank है यह हम assume करके चलते हैं so एक गंटे में निकाल लेते हैं कि जो pipe a है वो कितना feel करेगा एक गंटे में एक लीटर पानी feel करेगा और जो बी यह एक गंदे में कितना पानी फील करेगा ठीक है तो अगर दोनों साथ में ओपन करते हैं तो वह एक गंदे में कितने लीटर पानी यहां पर डालेंगे 4 लिटर पानी डालेंगे clear है so total tank की capacity कितनी है यहाँ पे 18 है so 18 को divide किसे करेंगे 4 से अगर दोनों taps हम open करते है so यहाँ पे कितना आ जाएगा 9 by 2 ठीक है so यहाँ पे option क्या आ जाएगी यह option ठीक है so mixed fraction है आप इसको solve कर सकते हो 2 multiply 4 8 plus 1 9 by 2 so A हमारा क्या जाएगा answer आ जाएगा clear है guys कि जैसे हमने time and work के question किये थे same concept के साथ हम यहाँ पे pipes and systems के भी questions attempt करेंगे clear है so next question देखते है there are two tanks A and B to fill up water tank ठीक है यहाँ पे क्या आएगा pipes आएगा so दो pipes हैं यहाँ पे A and B जो water tank को fill कर रहे है the tank can be filled in 40 minutes if both taps are on अगर तो हम A plus B दोनो taps हम open करते हैं तो यह कितने 40 minutes में fill कर रहे है same tank can be filled in 60 minutes ठीक है 60 minutes में fill हो रहे है अगर तो A alone on हो रहे है अगर तो हम tap A को on करते हैं तो यह 60 minutes में tank को fill कर सकता है clear है so how much time will tap B ठीक है B जो tap है वो अकेला कितना time लेगा same tank को fill करने के लिए ठीक है so हम यहाँ पे क्या करेंगे 40 और 60 का हम LCM निकालेंगे so LCM कितना आजाएगा यहाँ पे 120 आजाएगा ठीक है so 120 क्या है यहाँ पे total जो tank है उसकी total capacity कितनी है 120 liter clear है guys so A plus B ठीक है यहाँ पे 1 गंटे में कितना पानी fill करेंगे 120 को 40 से divide करेंगे so कितना आजाएगा 3 और A का हम 1 गंटे का निकालेंगे कितना fill करेंगा पानी यह 120 को 60 से divide करेंगे 2 clear है guys so A plus B ए गंटे में 3 लिटर पानी वो fill करने है उस टैंक में और जो A है अकेला यह 2 गंटे में कर रहा है so यहाँ से B की वैल्यू क्या आजाएगी A plus B is equal to 3 आजाएगा so A की वैल्यू कितनी है 2 हम यहाँ से B की वैल्यू को निकाल लेंगे so B की वैल्यू कितनी आजाएगी यहाँ से 1 so जो B है वो एक गंटे में एक लेटर पानी ही उस टैंक में fill कर रहे है so total capacity कितनी है टैंक की 120 so 120 को 1 से divide करोगे तो कितना आजाएगा 120 hour में वो minute में सो रही है यहाँ पर minute में given है so 120 minute में वो उस टैंक को fill कर देगा अगर तो अकेला B हम on करते है so next question देखते है next question क्या है कि a system can be filled up in 4 hour by inlet A एक inlet यहाँ की pipe है A वो 4 गंटे में fill कर रहा है and outlet B can empty the system in 8 hour एक outlet pipe है जो उस tank को 8 गंटे में खाली कर रहा है so जो A है यह 4 गंटे में fill कर रहा है और जो B है ठीक है B के है पानी निकालने का काम कर रहा है तो हम इसको minus में लेंगे clear है guys so यह 8 hours में पानी निकाल रहा है पूरे tank को खाली कर रहा है ठीक है if both A and B are open simultaneously अगर दोनों को साथ में हम open करते हैं then after how much time will the system get filled कितनी देर में जो वो tank है वो feel होगा यह हमने पता करना है so दोनों के LCM लेंगे कितना आ जाएगा 8 so जो total tank की capacity है वो कितने का है 8 liter का है ठीक है यह हम मान के चलेंगे so यहाँ पे एक गंटे में एक कितना feel करेगा 2 liter feel करेगा 8 को 8 divided by 4 और यहाँ पे B है जो ठीक है वो एक गंटे में कितना पानी बाहर निकालेगा ठीक है माइनस में यह पानी निकालने का काम कर रहा है 8 divided by 8 1 clear है so यहाँ पे क्या हो रहा है कि A है जो 2 गंटे में पानी feel कर रहा है और जो B है एक गंटे में एक लीटर पानी बाहर निकाल रहा है clear है so हम यहाँ से क्या करेंगे कि एक लीटर में अगर हम दोनों को साथ में open करते हैं तो एक लीटर में कितना पानी उस टैंक के अंदर feel होगा एक गंटे में ठीक है हमने यह पता करने है सो क्या करेंगे यहाँ पर पहले प्लस करते थे लेकिन यहाँ पर B की वैल्यू क्या है माइनस में सो माइनस करेंगे 2 माइनस 1 कितना आजाएगा 1 सो एक गंटे में एक लीटर पानी है वो इस टैंक के अंदर जाएगा clear है सो टोटल टैंक की कपैस्टिक इतनी यहाँ पर 8 लीटर का टैंक है सो 8 को हम 1 से डिवाइड करेंगे कितना आजाएगा 8 सो 8 अवर में यह जो टैंक है यह पूरा का पूरा फील हो जाएगा सो यहाँ से जो हमारा अंसर आजाएगा C option is the right answer clear है गए I hope आप लोगों को यह ट्रिक समझ में आई होगी कि इस type के questions को हम कैसे solve करेंगे So next question क्यों move करते है So next question क्या है हमारा A pipe can fill a tank in 20 hours ठीक है एपाइप है जो वो tank को 20 गंटे में बर रहा है due to leak in the bottom ठीक है बोटम में क्या leak हो रहा है It is filled in 40 hours So यहाँ पे हम मान लेते हैं कि A जो pipe है यह 20 गंटे में पानी को fill कर रहा है ठीक है यहाँ पे bottom में एक pipe है B pipe मान लेते हैं उसको ठीक है A pipe है और यहाँ से एक B pipe है जो leakage pipe है clear है So यहाँ पे A minus B due to leak in the bottom It is filled यह जो पूरा tank है यह fill हो रहा है ठीक है मतलब कि यहाँ पे दोनों pipes को open किया हुआ है ठीक है Leakage के कारण यह कितना feel हो रहा है 40 hours में feel हो रहा है So यहाँ पे A minus B की value हमें given है Clear है guys So यह line है जो आप लोग ने द्यान से इसको read out करना है कि क्या question में हमें समझाया हुआ है If the tank is full ठीक है अगर तो tank यह पूरा बरा हुआ है How much time will the leak take to empty it जो यहाँ पे B pipe है ठीक है Outlet pipe है कितना time लएगा इस पूरे tank को खतम करने के लिए So हमने यह पता करना है So दोनों का LCM कितना आ जाएगा यहाँ पे 40 So इसकी जो tank की capacity है वो 40 liter का है So A है जो वो एक गंटे में कितना पानी फिल कर रहा है ठीक है water 2 liter पानी फिल कर रहा है So 40 divided by 20 A minus B का 1 गंटे में निकाल लेते है So एक गंटे में एक लेटर यह पानी फिल कर रहा है So यहाँ से हमारे पास A minus B की value कितनी आई है यहाँ से 1 आई है हमने किसकी value निकालनी है B की A की value कितनी given है 2 minus B is equal to 1 so minus B 2 equal to minus में जाएगा so minus 1 minus minus cancer जो B की value आजेगी कितनी आजेगी 1 hour ठीक है जो B pipe है वो क्या है leakage pipe है वो एक गंटे में एक लीटर पानी बहा निकाल रहा है ठीक है अगर उसको पूरे tank को खाली करने के लिए कितना time लगेगा ये हमने पता करना है so total tank की capacity कितनी है 40 liter की 40 divided by 1 कितना आजेगा 40 hours आजेगा so उसे 40 गंटे लगेंगे B pipe को tank को खाली करने के लिए so हमारे पास option क्या आजाएगा यहां से A is the right answer clear है guys so next question के और move करते है next question क्या है कि a pipe can feel a tank in 10 hours ठीक है जो a pipe है वो tank को 10 गंटे में feel कर रहा है while another pipe can empty it in 6 hours ठीक है so a pipe ठीक है यह 10 hours में feel कर रहा है और जो pipe B है यह क्या कर रहा है खाली कर रहा है so यह minus में हम यहां पर sign लेंगे so कितना आ जाएगा यहां पर 6 hours में खाली कर रहा है find the time taken to empty the tank ठीक हमने time पता करना है कि tank को हम खाली कर सके when both the pipes are opened simultaneously अगर दोनों pipes को हम open करते हैं तो so दोनों का LCM यहां से कितना आ जाएगा 30 आ जाएगा मतलब कि जो टोट यह tank है इसकी capacity कितनी है यह 30 लेटर का tank है so a एक गंटे में कितना feel करेगा पानी 3 लीटर ठीक है 30 divided by 10 और बी एक गंटे में कितना पानी बाहर निकालेगा 30 divided by 6 5 clear है guys so 3 minus 5 यहां पर 3 minus 5 करेंगे कितना minus 2 यानि कि total एक गंटे में 2 लीटर पानी है जो वो बाहर जा रहा है clear है so minus में आ रहा है it means कि दो एक गंटे में 2 लीटर जो पानी है overall वो बाहर जा रहा है so tank कितनी देर में खाली होगा यह हमने पता करना है total capacity कितनी है tank की 30 किसे divide करेंगे 2 से divide करेंगे so कितना है 15 so 15 hours में यह जो पूरा को पूरा tank है यह क्या हो जाएगा खाली हो जाएगा so हमारे पास option क्या जाएगा B is the right answer clear है guys की question को हम कैसे solve करेंगे किस way के साथ करेंगे so I hope आप लोगों को वो trick पता चल चुकी होगी है so next question देखते है three tabs are fitted in a system ठीक है system में three tabs है the empty system is filled by the first and second tabs in three and four hours respectively ठीक है जो खाली tank है वो पूरा को पूरा ठीक है feel हो रहा है by the first and second tabs ठीक है so first tab है यह इसको 3 गंटे में feel कर रहा है जो B tab है यह से 4 गंटे में feel कर रहा है the full system is emptied by the third tab in five hours ठीक है जो यह पूरा tank है यह खाली हो रहा है C pipe के द्वारा tap के द्वारा जो इसे 5 गंटे में पूरा का पूरा खाली कर देता है if all the three tabs are opened simultaneously the empty system will be filled in कितने time में वो feel होगा अगर तीनों को open कर देते हैं so C यहां पे निकार रहा है पानी को so हम इसको minus मिलेंगे so तीनों का हम LCM निकालेंगे LCM कितना आ जाएगा यहां पे 60 so A जो एक गंटे में कितना यहां पे feel करेगा 20 लिटर B एक गंटे में कितना water feel करेगा 15 लिटर और C कितना पानी यहां पे निकालेगा 12 लिटर सोरी ठीक है 60 को 5 से divide करेंगे so अभी हम क्या करेंगे तीनों को हमने open किया हुआ है so 20 प्लस 50 दोनों को plus करेंगे और इसमें से हम क्या minus कर देंगे 12 को minus कर देंगे क्योंकि जो C pipe है यह पानी को बाहर निकाल रहा है clear है so जैसा कि हम figure में देख लेते हैं कि A pipe है जो पानी feel कर रहा है और B pipe इसको feel कर रहा है जो C pipe है वो पानी बाहर निकाल रहा है so यहां पे हमारे पास कितना आ जाएगा 23 आ जाएगा ठीक है so 23 liter जो पानी है overall इस tank में वो feel हो रहा है total यहां पे tank की capacity कितनी है 60 liter so कितनी देर में feel करेगा so 60 को divide किस से कर देंगे 23 से जो हमारे पास यहां पे overall आया है so 60 by 23 हमारा क्या आ जाएगा answer so यहां से option क्या आ जाएगा B is the right answer 23 को 2 से करेंगे 46 plus 14 करेंगे 60 so 60 by 23 यानि कि B option हमारा यहां से answer आ जाएगा clear है guys so next question क्यों और move करते है next question क्या है कि pipe A can feel a tank in 30 minutes A है जो वो 30 minute में feel हो रहा है और जो B pipe है वो same tank 10 minute में उसको feel कर रहा है C जो pipe है उस tank को empty खाली कर रहा है 40 minutes में so minus में लेंगे यहां पर clear so elsem कितना आ जाएगा यहां पर 120 so पूरे tank की capacity हम क्या assume करेंगे 120 liter का so 1 गंटे में A कितना feel करेंगा यहां पर 4 liter और जो B है 1 गंटे में कितना feel करेंगा यहां पर 12 liter feel करेंगा और जो C 1 गंटे में कितना पानी बाहर निकालेगा open together how much time will be needed to make the tank full कितनी देर में पूरा बढ़ जाएगा अगर तीनों को open करेंगे so इन दोनों को हम plus कर देंगे और इसको क्या कर देंगे minus कर देंगे क्योंकि C है जो minus में so 4 plus 12 16 16 minus 3 कितना आ जाएगा 13 means to say 1 गंटे में 13 liter जो पानी है वो feel हो रहा है उस tank में total कितना है 120 so divide किस से करेंगे 13 से यह हमारा क्या जाएगा answer so option match कर लेते हैं first option क्या है 13 multiply 9 117 plus 3 120 so option A ही हमारा क्या आ रहा है answer आ रहा है clear है guys so एक question और देख लेते हैं जो आपका competitive exam में पूछा गया है that is SSC में 2010 में so through an inlet a tank takes 8 hours to get filled up so inlet pipe A है जो 8 गंटे में उसको fill कर रहा है due to a leak in the bottom leak की वज़ा से it takes 2 hours more to get it filled completely leak की वज़ा से यह 2 गंटे और ज्यादा ले रहा है इसको भरने के लिए ठीक है leak की वज़ा से यानि की A-B हमें कितना गिवन है यहां पे पहले 8 hours में fill कर रहा था अभी कितने hours में fill कर रहा है 10 hours में यहां पे fill करेगा clear है guys कि यहां पे leak की वज़ा से क्या था it takes 2 hours more ठीक है 2 गंटे ज्यादा ले रहा है यहां पे पानी fill तो हो रहा था लेकिन यहां पे एक outlet pipe है जो पानी को बाहर निकालने का काम कर रहा है clear है यहां से क्या एक B pipe है so दोनों का calcium कितना आ जाएगा है यहां पे 40 means to say यह जो tank है इसकी capacity कितनी है 40 liter का tank है so एक गंटे में एक कितना यहां पे पानी है जो fill करेगा यहां पे 40 divided by 8 5 ठीक है और A minus B एक गंटे में कितना पानी इसमें fill करेंगे 40 divided by 10 4 clear है guys so यहां से A minus B की value कितनी है यह हमारे पास 4 हमने क्या पता करना है if the tank is full अगर तो tank पूरा बरा हुआ है how much time will the leak take to empty चो B pipe है यह कितना time लेगा इसको खाली करने के लिए हमने यह पता करना है A की value कितनी है यह 5 यहां पे पुट कर देंगे minus B is equal to 4 so minus B is equal to 5 full set minus में जाएगा so कितना जाएगा minus 1 so minus minus cancel B की value कितनी आ जाएगी यहां से 1 means to say कि जो B है ठीक है outlet pipe यह एक गंटे में एक लीटर पानी बहा निकाल रहा है so total कितने लीटर पानी है उसमें 40 लीटर पानी है so 40 को 1 से divide करेंगे so 40 hours में वो पानी को बाहर पूरा का पूरा tank ठीक खाले कर देगा clear है so यहां से option कितना आ जाएगा D option आ जाएगा clear है guys so I hope आप लोगों को यह first part clear हुआ होगा कि कैसे हम questions को solve करेंगे जो part 2 होगा उसमें हम high level के questions को देखेंगे जो भी आपके python systems की chapter में से आपके exams में पूछे गए है clear है guys so guys अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो इसे like जरूर करें share करें अपने दोस्तों के साथ और comment करके बताएं अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ या आपको कोई भी doubts होतों और आप facebook page को भी like कर सकते हैं जो नीचे description box में given है so thank you guys have a good day